om shanti. आज 21 फरवरी 2024 मीठे प्यारे बाबा की मीठी मीठी साकार मुरली के 10 मुख्य पॉइंट्स सुनते हैं। पहला बाबा कह रहे हैं कि ज्ञान के तलवार में योग का जौहर चाहिए, तब ही विजय होगी। ज्ञान में क्या चाहिए? योग का जौहर, माना योग की ताकत। ज्ञान सुनाने के लिए बाबा कह रहे हैं कि मेरे बच्चे तो होशियार हो गए हैं, लेकिन साथ ही साथ योग की बहुत बहुत ज़रूरत है। यदि योग कम होगा ना तो तीर नहीं लगेगा। योगी का ही दूसरे पर असर पड़ेगा। बिना योग के तो बाबा कहते जैसे कुक्कड़ ज्ञानी है। कुक्कड़ ज्ञानी जैसे मुर्गा होता है, वो बांग मारता है एग्जैक्ट चार बजे, परंतु उसके बाद स्वयं तो सो जाता है औरों को भले उठा देता है। तो कहने का भाव, अगर हमारे पास योग की शक्ति नहीं है तो हम खाली होंगे अंदर से, हमारे अंदर वो शक्ति नहीं होगी। तो फिर बाबा कह रहे हैं बिना योग के तो फिर कई बार आत्माएं अपना दिवाला मार देती है, है ना, नुकसान हो जाता है। तो बच्चे भी खुद फील करते हैं कि हमारे अंदर वो योग की ताकत नहीं है। तो इसके लिए ज्ञान सुनाने के साथ साथ योग की शक्ति का होना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा पॉइंट बाबा कहते हैं कि तुम बच्चे खुदा के पैगंबर हो। हम किसके पैगंबर हैं? खुदा के। स्वयं भगवान हम बच्चों के द्वारा अपना पैगाम अपने बिछुड़े हुए बच्चों तक पहुंचा देते हैं, है ना। तो सारी दुनिया को हमने पैगाम देना है, क्योंकि हम पैगंबर हैं। तो वो पैगाम कौन सा है जो हमें दूसरों को देना है? बाबा ने याद दिलाया कि तुम बच्चे क्या करो, स्वयं को आत्मा समझो, इसकी गहरी प्रैक्टिस करो और देह अभिमान छोड़ दो, है ना। अब ये चेक करना पड़े कि दिन में कितना देहमान में हम रहते हैं, और जितना जितना नोट होता जाएगा उसको हम छोड़ते जाएंगे। जितना चेक होगा उतना ही चेंज होगा ना। तो देवमान छोड़ते जाना है, क्योंकि एक बाप को जितना याद करेंगे उतना ही हमारे पापों का जो बोझ है वो उतरेगा। बिना याद के नहीं उतर सकता है, पावन नहीं बन सकते हैं। और साथ ही साथ हमें अंतर्मुखी भी बनना है। अंतर्मुखी माना अंदर ही अंदर स्वयं को चेक करते करते अपने मुख को अंतर की ओर ले जा करके बाहर मुखता से मुक्त रहना है। व्यर्थ की बातों से, यहाँ की वहाँ की बातों में कितना मनुष्य टाइम वेस्ट करता है, बिल्कुल नहीं करना है। अंतर्मुखी सदा सुखी, अपने आप में रो रिहान करते रहना है, बाबा से रो रिहान करते रहना है और उस नशे में खोए रहना है।
तीसरा पॉइंट है, बाबा समझाते हैं कि मैं हूँ ज्ञान का सागर और तुम बच्चे हो ज्ञान की नदियाँ। तो अभी हम संगम पर दोनों मिले हैं, तो ये हो गया पुरुषोत्तम संगम युग। यही एक संगम है जहाँ पर आत्मा और परमात्मा माना ज्ञान नदियों का और सागर का मेला होता है। तो बाबा कहते तुम्हें विचार सागर मंथन करके दूसरों को समझाना है कि भक्ति मार्ग में जो गंगा के पानी को पूजते हैं और उसको पतित पावनी कहा जाता है पानी को, तो पानी की बात नहीं है, कोई गंगा और सागर के पानी की बात नहीं है, परंतु परम पिता परमात्मा जो ज्ञान अमृत हम बच्चों को भी देते हैं, एक ही बार देते हैं, संगम पर आकर देते हैं, जिससे सारी पुरानी दुनिया बदल करके पावन बन जाती है, स्वर्ग बन जाती है। चौथा पॉइंट है, बाबा ने सेवा के लिए चित्रों की बात की कि कैसे कैसे चित्र बनवाने चाहिए। बाबा कह रहे हैं कि जैसे बड़े-बड़े चित्र बनाओ, जैसे दुनिया नाटकों को शो करने के लिए बड़े-बड़े चित्र बनाती है, रास्तों में बड़े-बड़े चित्र एडवर्टाइजमेंट के लिए लगाती है, तो ऐसे तुम बच्चों को जो सीढ़ी का चित्र है बहुत बड़ा-बड़ा बनाना चाहिए, सबकी नज़र पड़े, उनको समझ में आए कि क्या कहना चाहते हैं, और सुंदर शीट पर सुंदर कलर हो, जो धूप पानी से खराब ना हो, ऐसा सुंदर बनाओ। और मुख्य स्थान जहाँ जहाँ है एग्जीबिशन लगाओ, वहाँ पर दीवारों पर बड़ा बड़ा गोला है ना, सृष्टि चक्र का गोला, ऐसे बड़ा बड़ा चित्र बनाओ, चाहे आठ दस जने उठा करके ले जाएं, ऐसे बड़े चित्र हों, ताकि देखने वालों को दूर से समझानी आ जाए कि स्वर्ग क्या है, नर्क क्या है, सतयुग क्या है और कलयुग क्या है। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते कोई स्त्री ज्ञान में चलती है तो कभी पुरुष ज्ञान में चलता है, पुरुष आगे तीखा हो जाता है, नंबर वन लेता है, कभी स्त्री बहुत अच्छा चलती है, है ना, कई बार दोनों ही अच्छे ज्ञान में चलते हैं। परंतु यदि एक ज्ञान में है, दूसरा ज्ञान में ठीक नहीं चलता है, तो क्या करना चाहिए? एक दो को सावधान जरूर करना चाहिए, ढीला नहीं छोड़ना है। प्रवृत्ति मार्ग है ना, जोड़ी एक जैसी होनी चाहिए। एक दो में कमी देखो तो दूसरे को आप समान बनाने के लिए उसको पुरुषार्थ करते रहो। मेहनत है, एक दो के अवगुण निकालने के लिए मेहनत भी करो। आगे छठा पॉइंट है, बाबा कह रहे हैं कि मैं हूँ सुप्रीम टीचर, मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ। तो यहाँ क्या होता है कि कोई कोई बच्चे पढ़ते पढ़ते पढ़ाई छोड़ देते हैं, है ना, स्कूल में भी कोई नहीं पढ़ते हैं, दुनिया में भी तो पढ़ाई छोड़ देते हैं।
तो लेकिन यहाँ पर जो पढ़ाई बीच में छोड़ देते हैं तो बाबा कहते क्या होगा, स्वर्ग में वो नहीं आएंगे। तो बाबा कह रहे हैं मैं विश्व का मालिक बनाने आया हूँ, अगर मेरे से कोई दो अक्षर भी सुन लेता है तो भी स्वर्ग में जरूर आएगा। अब देखो बाबा कितना रहम दिल है कि किसने दो अक्षर भी सुने हैं फिर छोड़ दिया है, उनको भी मैं स्वर्ग में आने का वर्षा जरूर देता हूँ। तो आप सोचो कि अच्छी मेहनत करेंगे तो हम कितना अच्छा पद पा सकते हैं। सातवां पॉइंट है, बाबा कहते मीठे बच्चे तुम्हारी सिविल बुद्धि होनी चाहिए। सिविल बुद्धि माना शुद्ध बुद्धि, पवित्र बुद्धि होनी चाहिए। जब बाबा देखते हैं कि इनकी क्रिमिनल आई है तो समझ जाते हैं ये नहीं चल सकते। तुम्हारी आत्मा अब त्रिकालदर्शी बनती है, ऐसा विरला ही कोई समझते हैं। बहुत हैं जो बुद्धू ही हैं, बाप को छोड़ के चले जाते हैं, फरकती दे देते हैं। तो पिछाड़ी में साक्षात्कार होगा कि हम जाकर के दास दासियां बनेंगे, क्योंकि दास दासियां वैरायटी चाहिए। जैसे कृष्ण जी हैं, उनको पालना करने वाली और होगी, बर्तन साफ करने वाली और होगी, खाना बनाने वाली और होगी, सफाई करने वाले वैरायटी होंगे ना। तो यहाँ पर भी जो जैसा पुरुषार्थ करता है वैसा बन जाएगा। इसलिए पुरुषार्थ बहुत सीरियस होके करना है, अलर्ट होके करना है। आठवां पॉइंट है, स्वयं में चेक करना है, क्रोध का अंश भी है तो निकालते जाना है। कईयों में क्रोध और रोब के संस्कार बहुत होते हैं क्योंकि देवमान बहुत होता है। तो बाबा कहते ये देवमान के ही बाल बच्चे हैं, क्रोध रोब आदि। तो स्वयं को अच्छी तरह से चेक करो कि मेरे अंदर रावण के अभी तक कौन कौन से अवगुण हैं जिनका मैं आत्मा इस्तेमाल करती हूँ। तो अपने को अंतर्मुखी करके चेक करके उनको निकाल देना है। और नौवां पॉइंट है, बाबा कहते साक्षी होकर के कर्मेंद्रियों से कर्म करवाओ, है ना। अपनी कर्मेंद्रियों से साक्षी होकर कर्म करवाना है। और कर्तापन का जो भान है कि मैंने किया मैंने किया, उससे मुक्त रहो। तभी हम क्या बनेंगे, अशरीरी बनेंगे, देह से न्यारे होंगे, है ना। तो कर्मेंद्रियों के भान से न्यारे, विदेही बनके कर्मेंद्रियों का यूज करना, ये हमारे कर्मचारी हैं। जैसे कोई कर्मचारियों से कर्म करवाता है, ऐसे ही न्यारे होकर के मालिक बन करके कर्मेंद्रियों का आधार लेकर के उनसे कर्म करवाना है। कर्तापन का भान अंदर से निकाल देना है। और ये कर्म करते करते बीच बीच में करना पड़ेगा।
जैसे पूरा दिन में बिजी रहते हैं तो दिन में कई बार ही चिंतन करना पड़ेगा कि मैं आत्मा कर्मेंद्रियों का आधार लेकर के ये कर्म कर रही हूँ, उसके लिए एक मिनट दो मिनट अशरीरी बनने का अभ्यास करना है। बाबा कई मुरलियों में इस अभ्यास को रोज पक्का कराते हैं कि दिन में कई बार ये करो, इससे हमारी जो मनसा है बहुत पावरफुल हो जाएगी। और ये अभ्यास लास्ट का जो पेपर होगा अचानक का, उसमें हमको पास विद ऑनर बनने में मदद करवाएगा। ठीक है, तो दिन में बीच में कई बार अशरीरी बनेंगे, देह से न्यारे बनेंगे, जिससे क्या होता है कि जब हम अपने दुनिया के पार्ट में जो हमको पार्ट ड्रामा अनुसार मिला उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, है ना। जब डिटैच होकर देखते हैं तो फिर लगता है कि हम कितना इन्वॉल्व हो गए थे, है ना, फिर स्वयं को न्यारा कर पाएंगे। तो ये अभ्यास दिन में कई बार हमें करना है। और दसवां पॉइंट है, बाबा कहते कि विश्व महाराजन बनना है। बाबा अपने हर एक बच्चे को क्या बनाना जा रहे हैं? विश्व महाराजन। तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए? विश्व को सकाश देना है। बाबा कई बार कहते हैं कि तुम विश्व के पालक हो, विश्व को पालने वाले हो, विश्व के पूर्वज हो, तो संकल्पों द्वारा रोज विश्व की सर्वात्माओं के सिर पे हाथ फेर दिया करो। जैसे पूर्वज अपने छोटों के आगे हाथ फेरते हैं ना, उनके सिर पर प्यार करते हैं, लाड करते हैं, तो ऐसी दृष्टि दे करके सारे संसार की आत्माओं पर दृष्टि दौड़ाओ, उनको सुख शांति का दान दो, तभी हम कहलाएंगे विश्व पालक, विश्व राजन। ठीक है, om shanti.